मैथली, हिंदी, भंगला और अंग्रेजी के भरिष्ट साहितिकार राज कमल के 88 जयनती को जाई इंटर्नेस्टल मेरे जूरो इस्ट ऑप कैलास में मनाया गया मुझे लगता है कि राज कमल के जीवन का सबसे बड़ा जो एक मैसेज कह सकते हैं राज कमल स्वयम एक मैसेज थे, एक ऐसा समवाद थे समाज के साथ और साहितिय के साथ जिनको इग्नोर नहीं किया जा सकता है और सबसे बड़ा जो समवाद उन्होंने प्रेशित किया वहिया था कि आप जो जरता है जो वर्जनाएं हैं और जो स्थापित मुल्य हैं उनको कहीं न कहीं अगर उसमें कुछ ब्रांतियां आपको नजर आती हैं तो आप उसको तोड़िये और तोड़ने में कोई मेरे ख्याल से कोई वर्जना उन्होंने नहीं बढ़ती तो उनका जो सबसे बड़ा मैसेज वो यह हो नया कुछ स्थापित करें और वही नया स्थापित करना ही राजकमल है मेरे ख्याल से अमित आनंद ने इन्हें 24 करेट का खरा सूना बताया उन्होंने इनके सम्मान में कहा आप जिस प्रकार की मतलब रसना करते हैं उस प्रकार की जीवन जीए तो यह सबसे बड़ा समवाद है उनका राजकमल का आज के संदर में वो ना बामपंती थे ना दक्षमंती थे वो बस आदमी थी 24 करेट सोना थे जो इतने बरे-बरे महान कमी है कहते हैं जो राजकमल जी का जो अनुकरन करना चाहिए जिस कारण से जो आम बच्चे सब के उपर में एक अलग एफेक्ट परेगा और वो बच्चा जब ऐसे महान पुरुस का जब महान जनो यान गता सपन था उनका जो मार को अनुकरन करेगा तो उससे बहुत वेक्टी को सीखने को अच्छा अबसर उससे बच्चे और हरेक भी प्रानी जैसे मैं भी आज बहुत ज़्यादा उनसे अनुभब नहीं प्रा करके और ये चीज़ जो आज प्राप्त हुआ है तो मुझे खुद भी अपना चक्षू आज खुल गया मैं इसलिए आज सभी को धन्यबाद भी देता हूं और राज कमल जी को बारं बार इस पुनिती धी को समस्त जगा भारत बार्शी का नेसको और जगा करना चाहिए घर व्याख्या है उनसे बहुत प्रेडित हुई हूं आज उनके वाले में सुनके मुझे बहुत अच्छा लगा और हरे को उनसे प्रेड़ना लेनी चाहिए और आगे उनके चल दिखाए हुए मार्ग दर्शन पर चलना चाहिए हम तो राज कमल जी के लिखे हुए कविता कहानी को बहुत सारे कहानी को मंचन भी किये हैं और फिलाल में ये ललका पाक को भी किये थे और उनकी कहानी को हम अगर नात रुपांतरित करते हैं तो हम बहुत अच्छा से करते हैं सारे कलाकारों को भी लगता है कि कोई स्क्रिप्ट पर हम काम कर रहे हैं तमल जी अपने आप में ही एक बहुत बड़े साहित्य के पुजारी थे और जिस तरह से वो अपने गीतों को और उसके माध्यम से कभीता ही लिखते थे इससे पूरा देश प्रेरीत है और उन्होंने मितलांचल का ही नहीं मितलांचल का नाम पूरे भारत में जो है गौरप कि किया है जिस तरह विद्यापती जी ने किया है उसी तरह दिल्ली मा आइटींट एक्टिविटीज से जेनियों सब्लागा की लोदी रोड़ना राजकमल आई दुवारा क्यलकिन जे केवल ओ उपदेश ने देलकिन साहितिकार के बहुत पादूंचे उपदेश देना है अप अपना साहितिकार करें अपना साहितिक अपना से त्यां दुवारा है उनका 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 चीठी पर वे आहां जे कंप्लीट कथी रचनावली में चे वह लगभग 8000 पेसे पूरा रचनावली उनका पूरा की कही इस तुर्वार शमग्र किया कि आनवारömा यार्श आय के समय में राजցकमल की जिए इया चाहतना है नीलमाध कर चोधरी निलमाधाक चौरी मोकर महत्मुन इचे राजकमल, महितली, हिंदी, बंगला, अंग्रेजी, सम मन इफलेग, तीन चैट अपहाशा मन इफलेग बहुत नीक बात सब्सक्राइब, किछ बात समरा सामती अभी रोज से होए उपाद में पहने जे से राजकमल की बिश्यम, हम उनका किना देखे इचियां, आर हम कना भी बिशेल में रीदा also कर साहिती के मति विद्यार्थी होए के ना देखन जासके है अच्छा से चर्चा जेशे से चर्चा शुरू है ते और साहिति के वो इस सब एंगल के दिखवा जेए तरीका सा राज कमल देखवा जारें साहिति के वो तरीका सा एक्टिविजम के तर्थीद बात बूध बात सामने अलता है जो खरी साहीतिकार निया रहती है, जो फुरसत धेकार ने होगी जीवान सरटीन हां जेकि बिलकुल लोग के बीच में जाका, जेछे से अप्तिमिजम से होकर ही चलकीन है, तमाम एच्छम के तिकेन चातीनों अपने के काम के संसमरां सब सुन ने आई, जेछे से साहीतियसे हो सब्सक्राइब कोटी कोटी धन्यवाद करें जहां सब आई महान कभी जे राज कमल जी का इस रधास सुमन अरपन करें के लिए यूँ आपने आपको सुभागी प्राप्त करें चीजिए यह तरह कार्ज है अब अग्दम कार्ज कहले तो कर नहीं पर में खुनों चंदा या डोनेशन इत्यादम के लिए कुनों प्रभू के किरफाद से कमी नहीं है अग्वनी में एंबूलेंस चले आई मदोनी के इतिहास में यदि कुनों दान कोरे बला है तो मैं पहिले नाम हम र दोने इस अब चीज के ओपर में ध्यूरा बहुत समाज में क्याल जाए यहां सब सब्सक्राइब करेंची हम सब तीनुसाब भी मिलका आप गाइत्री मंत्र के द्वारा इनका सर्दासुमन अर्पन को दिल जाए अधिक्षा तक्षा वितुर्वरे नियं पर्गो देवस्य जादी मरी दियो योना प्राइचो दया